Hello Friends, Welcome to SEMA's Cookie Zone आज मैं पावभाजी बनाने जा रही हूँ जिस कोकी मैं बनाओंगी राजमा के साथ में तो यह हो गया राजमा पावभाजी, इसके लिए मैं ने एक कप राजमा लिया इसको मैंने रात में भी हो दिया था फिर ब्लिंक विटमों में नमक के साथ में वचल अलो चील कर से राज में जबं लेहां फिर में ऊज़क Very Good बनाने लिए मैं ब्लबेमन कटाए लिया है उसे में थोड़ा सा थोड़ा सा य। थोड़ा बटर भी दालूँगी तोड़ा सा बटर मैंने लिया है, हाप चमष लगभर, दुनों चीजी गरम हो जाए अच्छे से, अब मैं इसमें एक चमष घिसा हुआ डालती हूं, अब मैं इसमें एक प्याज डाल की मुटे हुए अच्छे सा कला राज है इसके बाद में इसमें और चीजाएट करूँगी राजमा की अपने बहुत फायदे हैं इसे आप जोर अपने डायट में शामिल करें प्याज भी हरिका भुन गया है बहुत ज़्यादा हमें इसे नही अब तब तक भूल लेंगे जब तक की लेसन का कच्छा पर निकल लेंगे अब मैं इसमें लोटा माटर कटे हुए डालती हूं इसको भी सीमें भूल लेंगे बढ़ियां से इसी से में मैं इसमें कुछ और भी चीजा आट करूँगी एक एक चमज धनिया पौडर जीदा प आधा चमज लाल मेश पौडर जाट मैसाला इन सबी चीजों क अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें तो माटर को बढ़ियां से इसमें गल्लें देंगे और अच्छा से बढ़ियां से बोनेंगे थोड़ा देश को ड़के पका लिए अब यह थोड़ा से खोल चलाती हूं कि फ्रॉडा समय से पानी एड़ करूंगी रूब अच्छी खुश्बॉर ही है टमाटा भी अच्छ से पगए हैं अब इसमे दुबाल के राज मे रखा है उसी डाल देती हूं आब शांति अरू डाल देती हूं दुबाल के रखा है अब मैं इसमें स्वात के इंसा नमक डालूंगी अब मैं इसको थोड़ा सा मैशर से मैश करूंगी जिसे के सारी चीजें नमब्ढियां से मिक्स हो जाए और जैसे पावभाजी की भाजी रहती है उसी टैपसे इसको बनाना है एक बार इस तरीके का आप भाजी बना करके देखिएगा बहुत अच्छा लेगा और फाइदेत इसको हैं ही कभी कोई बच्चों को बड़ों को भी राजमा खाना पसंद नहीं होता है तो इस तरीके से आप बना करके किला लिए उन्हों को पता भी नहीं चलेगा वह काफी प काटका लेंगे अब गरम तब ही पर सबसे पहले बटर डालेंगे इसी में थोड़ी से लाल मिच डाल दूंगी अबस फटा फट से अपना पाओ को इसमें नगदूंगी सेखने के लिए थोड़ा साइड से भी पलट के सेख लेते हैं और देखिए कितना बड़ी है कलर आया इसमें यह भी रेडी होगे सिख करके अब चलती हूं सर्विंग प्रोसेस की और तो यह देखिए गरमा गरम राजमा पाव भाजी बनकर के तयार है आरा ना देखकर के मूं में पानी इसी आप किसी भी ओकेजन पर बना सकती है चाहे बच्चों की बड़े पाटी हो चाहे घर में कोई फंक्शन हो उसमें आप बनाईए सभी को बहुत पसंद आएगा और मैंने इसे राजमा से बनाया है तो यह हल्दी तो है ही तो आभी इस है है अए बड़े इस तो